Hello Friends, Welcome Back to My Channel Friends, March April में आप कौन-कौन से प्लांट की कटिंग लगा सकते हो या फिर किस प्लांट की कितनी care करनी है, कैसे करनी है और कौन सा प्लांट आपको धूप में रखना है, च्छाया में रखना है और किस प्लांट के बेबी प्लांट से आप न्यू प्लांट तयार कर सकते हो सब कुछ इस वीडियो में बताने वाली हूँ इसलिए वीडियो को आप पूरा जरूर देखे और पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर जरूर करें चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंट्स प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए पहला इकन के साथ ये फर्स्ट प्लांट हमारा आलमंडा है जिसके यलो कलर के फूल होते हैं इसको आप पूरा दिन की धूप में रख सकते हो Mother of Thousand Mother of Thousand एक ऐसा प्लांट है जिसके एक एक पत्यों में से उसके निव निव प्लांट बनते रहते हैं और इसके पास से बेबी प्लांट बहुत सारे उगते रहते हैं क्योंकि इसकी पत्यों में से इसके प्लांट तयार होते हैं इसमें आपको पानी कम डालना होता है, बहुत सुंदर ये प्लांट लगता है देखने में और देखवाल की भी इसमें कम ही जरुरत पड़ती है, सर्दियों में भी आपके पास रहता है, गर्मियों में भी आपके पास रहता है पर्मनेंट प्लांट है, छोटे पोट में, पर्मानेट प्लांट है पानी इसलिए कम डालना है क्योंकि पत्या काफी मोटी होती है उनमें पहले से भी पानी रहता है नेक्स्ट प्लांट है हमारा बोस्टरन फर्ण बोस्टरन फर्ण भी ऐसा प्लांट है कि एक प्लांट आप कहीं से ले आओगे तो धेरो प्लांट खुद तयार कर सकते हो इसके पास से बहुत सारे बेवी प्लांट निकलते हैं जिने आप अभी अलग कर करके न्यू प्लांट तयार कर सकते हो क्योंकि मोसम बहुती बढ़िया है बरसात का मोसम है ऐसे मोसम में प्लांट जल्दी से खराब नहीं होते हैं बहुत अच्छी प्लांट को नाइट्रोजन की भी मात्रा मिलती रहती है post and front को आप hanging pot में भी लगा सकते हो normal pot में भी रख सकते हो और धूप में भी आप इसको रख सकते हो चाया में भी बस पूरा दिन की धूप में ना रखे पत्तिया ब्राउन होने लग जाती है वेराइटी भी इसकी आपको बहुत सारी मिल जाती है नर्जरी में, काफी डिफरेंट डिफरेंट वेराइटी में मिलते हैं नेक्स है हमारा मैक्सिकन पिटोनिया, मैक्सिकन पिटोनिया की भी कई सारी वेराइटी होती है इसमें वाइट कलर होते हैं यलो होते हैं परपल होते हैं और एक भी प्लांट आपको कहीं से मिल गया तो उसी से आप सैकडो प्लांट तयार कर सकते हो इसका बीज कहीं पर भी गिरता रहता है वहीं पर इसके न्यू प्लांट तयार होते रहते हैं आप इसे कटिंग से तयार क कर सकते हो फूलों के लिए बेस्ट प्लांट है बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है लेकिन अच्छे से अगर आप केयर करोगे तो और सबसे बढ़िया क्या बात है इस प्लांट की कि आप इसको धूपने भी रख सकते हो चाया में भी रख सकते हो जल्दी से खराब नहीं ह होता है इसके जो छोटे-छोटे प्लांट होते हैं इन्हें आप निकाल कर अपने न्यू प्लांट कितने भी घर पर तयार कर सकते हो मैक्सिमम इसके लिए आप 7-8 इंच का पोट रख सकते हो नोर्मल मिट्टी रखी ज्यादा ऐसा नहीं है कि आपको ऐसी मिट्टी तयार कर नेक्स्ट है हमारा रियो प्लांट रियो प्लांट देखने में जितने सुन्दर लगते हैं उतने ही हार्डी प्लांट होते हैं एक प्लांट कहीं से ले आओ सालों साल आपके पास रहेंगे और नातोक जल्दी से खराब होते हैं केर कम चाहिए होती है बस आप इनमें 15-20 द यार हो जाएंगे और इसकी भी variety different different मिलती हैं बड़ी पत्या वाला भी रियो होता है और छोटी छोटी पत्यों वाले भी रियो मिलते हैं आप इसे भी plastic bottle में waste material जैसे kitchen के डब्बे होते हैं या फिर चार से पांच इंच के pot में 8 इंच के pot में किसी भी तरीके से decorate plant को कर सकते हो पालकनी garden के लिए ये plant best रहता है next है हमारा spider plant spider plant जो होता है इसके पास से देखे इस तरीके से runner निकलते रहते हैं तो ये runner इसके baby plant होते हैं इनहीं से आप निकाल कर इसके new plant तयार कर सकते हो क्योंकि इनहीं के पास जड़े होती हैं एक plant से बहुत सारे plant तयार हो जाते हैं इन पानी में रख देंगे तो इसका new plant भी तयार हो जाएगा इसको हम चाया में भी रख सकते हैं और दो से तीन घंटे की धूप मिले ऐसी जगह पर भी आप इसको रख सकते हो hanging port में लगा हुआ ये hanging port में लगा हुआ बहुत सुन्दर लगता है अगर हम अच्छे से care करते हैं इनकी पतिया काफी बड़ी भी हो जाती है जो की बहुत सुन्दर लगती है देखने में next है friends हमारा अगेव प्लांट अगेव प्लांट काफी hardy plant होता है permanent plant होता है ना खराब होता है ना सर्दी में ना गर्मी में कभी खराब नहीं होता चाया में भी आप इसको रख सकते हो नहीं को निकालन कर मैंने अलगग किये हुए है इसलिए इस प्लांट को कम ही छेड़ा जाता है क्यूक्य काटे चुबने का डर रहता है तो इसमें आपको पानी भी ज़्यादा डालने की जरूरत नहीं है एक दिन छोड़के भी पानी डाल ये तब भी ये खराब नहीं होत सब्सक्राइब सब्सक्राइब वो बहुत ही जल्दी खराब होती हैं और बरसात में तो जादा तर वो प्लांट खराब हो ही जाते हैं क्यूंकि उन्हें फंगस बहुत लगती हैं और इनको आप चितना मर्ची अपने घर में लगा सकते हो इनके फूलों को आप पूजा में भी चड़ा सकते हो कटिंग से इनको तयार कर सकते हो बीजो से इन प्लांट को तयार कर सकते हो इनके बीज कहीं पर भी गिरते हैं वहीं पर इनके न्यू प्लांट तयार हो जाते हैं और कई सारे कलर में भी आपको ये देखने को मिलते हैं इनमें ज्यादा तर वाइट पिंक इस तरीके के कलर ये देखने में काफी सुन्दर लगती हैं, अट्रैक्टिव लगती हैं, और सुदर्सन प्लांट को सुप प्लांट भी माना जाता है, इसको भी आप 8-10 इंच के पोट में लगाईए, तो इसकी ग्रोध बहुत अच्छी होती है, आप इसे धूप में भी रख सकते हो, छाया म हम इसकी केर ना करें, तो आपको इसमें 15-20 दिन में एक बार जरूर से खाद डालनी होगी, नेस्ट है हमारा पत्थर चट्टा, पत्थर चट्टा बहुत सारे कामों में इस्तेमाल किया जाता है, बिमारीयों में पत्थरी होती है, कहड़ा बना कर पिया जाता है, फिर इस अगहार में ओना किवा डमा और पत्थर चांटेंगे, कामों बोइन को से और यहां सेकी पत्थर होती है, तो इसके बहुत सारे प्लांट, यहां आति होता है vibानना कि, So friends, next plant है हमारा Windring Jew Windring Jew plant है एक बहुत ही खूबसूरत plant है और काफी hardy plant होता है इस plant को एक बार कहीं से अगर ले आए तो सालों साल आपके पास रहेगा जल्दी से खराब नहीं होता है इसकी छोटी-छोटी cutting आप अभी लगा दीजिए बहुत easy grow हो जाएंगी आप इसे hanging port में भी लगा सकते हो, normal port में भी लगा सकते हो and सबसे अच्छी बात है कि आप इसको धूप में भी रख सकते हो, छाया में भी रख सकते हो छोटे सी छोटे port में, plastic portal में या फिर port में, waste material जैसे plastic के डब्बे पड़े होते हैं कीचन में छोटे जग में, पानी में आप इसे अपने according plant को ग्रोग कर सकते हो so friends, next plant है हमारा coleus, coleus अपनी colorful leaves की वज़े से ही पसंद किया जाता है और इनकी बहुत सारी variety होती है, different different पत्यों में आपको coleus मिलते हैं coleus आपको nursery में 40-50 rupees का मिलता है, लेकिन अगर आपके पास जो पुराना plant है, वो काफी पुराना हो गया है उसकी जो इनकी branch होती है, काफी पुराना होकर इस तरीके से tight हो जाती है और फिर ये तूटने लग जाती है, पत्या इनकी सफी जढ़ जाती है तो आपको क्या करना है, अभी इनके उपर से branch लेनी है, मतलब जो टोप पे और इनके आप soft cutting देख सकते हो इन सभी cutting को आपको लेना है, और new मिट्टी तयार करके उसमें लगा देना है आपके पास new plant आपके घर पर free में तयार हो जाएंगे और मिट्टी में ज़्यादा नमी ना रखी क्योंकि इसकी branch होती है, वो पहले से soft रहती है ज़्यादा पानी की वज़े से ये plant गल जाता है इसको घणा करने के लिए आप इसके tip से इसको pinch करते रहिए जहाई से भी pinch करोगे, वही से इसकी दो branch निकलेंगी और आपका plant काफी घणा होता चला जाएगा नेक्स्ट हमारा turtle wine, तो turtle wine भी सर्दियों में काफी लेगी-लेगी से हो जाते है बेकार होने लग जाते है, पत्तिया इनकी brown होने लग जाती है, सूखने लग जाती है अभी इस time पर आपको क्या करना है कि बहुत सारी cutting लगा दीजे क्योंकि turtle wine easy to grow plant होता है, इसकी एक-एक पत्ती से इसकी new plant आप तयार कर सकते हो दो-तीन variety में आपको मिलता है, और only size 40-50 rupees का ही आपको मिल जाएगा 20 का भी मिल सकता है, और hanging port में लगाईए, नीचे की side रटकता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है, प्लास्टिक बोटल में भी आप इस plant को grow कर सकते हो और बिल्कुल कम केर चाहिए होती है, सिर्फ फर्मी कंपोस्ट डालते रही है, और पानी स्प्रे करके इस plant पर डालते रही है, जितना स्प्रे करके डालोगे उतनी ही इसकी ब्रांच नीचे की side फैलती है, दूप में भी grow कर सकते हो और छाया में भी सो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर जरूर करें